Hello everyone, welcome back in our channel. दोस्तों आप सभी का स्वागत है, मैं हूं कपिल। तो जैसा कि मैंने बोला था 100 क्वेश्चंस की हम सीरीज़ करेंगे मैथ क्वेश्चंस की, जो कि हमारे लास्ट ईयर TET EXAM में आपसे पूछे गए हैं। तो उसी सीरीज़ में हमारा क्वेश्चन नंबर 18 है। 17 क्वेश्चंस का मैं वीडियो पहले ही अपलोड कर चुका हूँ, आप प्लेलिस्ट में जाके चेक कर सकते हो। तो चलिए क्वेश्चन नंबर 18 को हम सॉल्व करते हैं। क्वेश्चन हमारा है दोस्तों, यदि x plus y plus z is equal to four है and x square plus y square plus z square is equal to six और एक्स, एक्स की power minus one plus Y का power minus one plus Z का power minus one is equal to one, where जहाँ पर क्या दे रखा है एक्स वाई जेड जो आपकी वैल्यू है वो जीरो नहीं होंगी। ओके ना एंड तो फिर आपको ना एक्स वाई जेड का आपको वैल्यू बताना है। ये क्वेश्चंस आप, ये जो क्वेश्चन था आपसे ना UPTET 2013 जून में आपसे पूछा गया है। इसके चार ऑप्शन आपको दिखाई दे रहे होंगे। फर्स्ट ऑप्शन आपका है 1, सेकंड है 2 एंड थर्ड है 4 एंड लास्ट हमारा 5 है। तो मैंने क्या कर रखा है, पहले से जो क्वेश्चन में गिवन पार्ट था वो मैंने लिख लिया है, जैसा कि x plus y plus z is equal to four and जो गिवन पार्ट था वो मैंने लिख लिया। ना अब हम क्वेश्चन सॉल्व कहाँ से करेंगे, जहाँ पर हमारा पावर माइनस वन दे रखा है, एक्स की power minus one plus Y की power minus one plus Z की power minus one is equal to one दे रखा है। अब now power one है तो मैं क्या कर रहा हूँ, एक्स को ना नीचे ले जा रहा हूँ तो प्लस का हो जाएगा एंड सिमिलर ऐसी one upon y and plus one upon z is equal to one. Okay, मैंने क्या किया, इनवर्स में थी पावर, मैंने क्या किया वन अपॉन एक्स लिख लिया, वाई की पावर माइनस वन को वन अपॉन वाई लिख लिया एंड जेड की पावर माइनस वन को वन अपॉन जेड लिख लिया is equal to one. अब क्या करने वाला हूँ मैं, अब आप ना इसमें क्या करोगे, एलसीएम लोगे। जब हम एलसीएम लेंगे तो we can write x y z हमारा एलसीएम आ जाएगा नीचे। ओके, एंड ऊपर क्या होगा, एक्स एक्स कैंसिल होगा तो वाई जेड मेरा यहाँ आने वाला है, Y Z and similar Y से वाई कैंसिल होगा तो रिमेनिंग पार्ट मेरा ऊपर आएगा एक्स जेड प्लस जेड से जेड कैंसिल होगा तो मेरा आएगा x y is equal to one. Okay, मैंने क्या किया, माइनस वन थी मैंने नीचे लेके प्लस में पावर चेंज कर ली ना, फिर उसके बाद मैंने एलसीएम ले लिया। ओके, तो चलिए अब क्वेश्चंस को आगे सॉल्व करते हैं। ओके चलो, अब ना करने का यहाँ पे आप क्रॉस मल्टीप्लाई कर लो, आप x y z plus x z plus x y is equal to x y z, मैंने क्रॉस मल्टीप्लाई कर लिया एंड एक्स वाई जेड को राइट हैंड पे ले गया। ओके, अभी ना आप क्वेश्चन को आपको यहीं रहने देना है, यहीं स्टॉप कर दो। एक फॉर्मूला होता है दोस्तों, I hope आप सभी लोगों को पता होगा, फॉर्मूला होता है हमारा x plus y plus z का whole square is equal to क्या होता है हमारा x square plus y square plus z square plus two and bracket में होता है हमारा x y plus y z and z x. Okay, I hope आप सभी लोगों को आइडेंटिटीज तो पता ही होंगी, मैंने यहाँ पे वही आइडेंटिटी यहाँ पे यूज़ कर रहा हूँ। ओके ना अब क्वेश्चन में ना x plus y plus z का जो वैल्यू है मेरा 4 दे रखा है। ओके ना मैं इसके प्लेस पे ना यहाँ 4 पुट कर दूंगा, 4 का square is equal to and यहाँ पे ना x square plus y square plus z square is equal to क्या दे रखा था 6, तो मैं इसके प्लेस पे यहाँ मैं 6 पुट कर दूंगा, plus two. And अभी हमने X Y plus Y Z plus Z X का वैल्यू क्या निकाला था, एक्स वाई जेड मैंने यहाँ पुट कर दिया। आई होप आप सभी लोगों को समझ आ रहा होगा। एंड नाउ फोर का स्क्वायर हमारा क्या होता है, sixteen is equal to six plus two X Y Z. Okay ना अब मैं क्या करने वाला हूँ, सिक्स को ना मैं इधर लेफ्ट हैंड पे ले जाने वाला हूँ, तो माइनस का सिक्स हो जाएगा two Y Z. Okay now अब करना क्या है आपको, सिक्सटीन में से ना आपको सिक्स माइनस करना है। जब आप सिक्सटीन में से ना सिक्स को माइनस करोगे तो आपका जो वैल्यू आएगा वो आएगा ten. Ten is equal to two X Y Z and two से मेरा टेन कट हो जाएगा फाइव टाइम। तो जो मेरा एक्स वाई जेड का वैल्यू था दोस्तों वो मेरा आ गया है फाइव। आई होप आप सभी लोगों को समझ आ गया होगा। एंड जो हमारा करेक्ट ऑप्शन था वो है हमारा ऑप्शन नंबर फोर। तो चलिए हम अपने ऑप्शंस को भी टिक करते हैं। जो हमारा करेक्ट ऑप्शन निकला वो था हमारा four. And thank you, wait for the next video.